एक बार दोबारा स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल sg foodworld में। मैं अपनी पिछली वीडियोस में जैसे टिप्स एंड tricks लाई थी, बहुत ही यूज़फुल, इस वीडियो में भी मैं आपके साथ बहुत ही unique tips and tricks share करूंगी। बहुत ही छोटे-छोटे जुगाड़ जिससे हम अपने घर में छोटी-छोटी चीज़ों को आसान बना सकते हैं। ये छोटे-छोटे जुगाड़ ही हैं जो आपका टाइम भी बचाएंगे, साथ में आपका काम को आसान भी बनाएंगे। अगर आप भी मेरे साथ ऐसे कोई kitchen hacks या नुस्खे शेयर करना चाहते हैं तो मेरे को नीचे फीडबैक में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आइए दोस्तों sg foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि आप पतीले में दूध रख के भूल जाते हैं और गैस तेज़ होने के कारण दूध सारा पतीले से बाहर आ जाता है। तो इसमें एक बहुत अच्छी टिप है, एक करछी भारी तले की स्टील की आप इसके ऊपर रख दें। जब दूध निकलने वाला होगा तो ये करछी से टकरा के अपने आप नीचे चला जाएगा और दूध नहीं निकलेगा, आपका काम भी नहीं बढ़ेगा। है ना आसान सी टिप? बहुत ही आसान है, इसको ज़रूर आजमाएं, दूध बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। कढ़ाई जो इतनी सूख जाती है जब हम कुछ बनाते हैं, बिल्कुल साफ़ नहीं हो पाती, जितना भी स्क्रबर मार लें बस वो बिल्कुल टस से मस नहीं होती है। इस गंदी सी कढ़ाई को बिल्कुल नए जैसा बनाने के लिए, बिल्कुल साफ़ करने के लिए क्या किया जाए? जब आप कुछ बना के चुके हैं और वो सूख जाए कढ़ाई तो उसी वक्त धोने की कोशिश ना करें, इसे थोड़ी देर पानी में भिगो दें। बिल्कुल अच्छे से जब ये भीग जाए तब इसे साफ़ करें, तब आपको ज़्यादा सरफ की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको करके दिखाऊंगी यहाँ पे। ऐसे ही कई बार आटा गूंदते हैं तो आटा बिल्कुल सूखा चिपक जाता है परात में, वो भी नहीं साफ़ हो पाता। उसको भी क्या किया जाए, उसको भी थोड़ी देर पानी में भिगो दिया जाए। जब बर्तन अच्छे से भीगेगा, सारा जो गंद लगा है परात में और जो कढ़ाई में लगा है वो आराम से निकल जाएगा। आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। मैं यहाँ पे आपको साफ़ करके दिखाऊंगी, बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी ये कढ़ाई। देखिए थोड़ी देर भीग चुकी है, 10 से 15 मिनट। अब इसे साफ़ करेंगे तो देखिए कितनी आसानी से ये कढ़ाई साफ़ हो रही है, बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ रही। पानी से धो लेंगे, बिल्कुल साफ़ हो गई है। ऐसे ही हम बाकी बर्तन भी धो सकते हैं। बहुत ही छोटी सी टिप है पर बहुत काम की है, बहुत ही आसान। ज़रूर बताइएगा मुझे ये कैसी लगी है आपको ये टिप। आपके पास भी कोई ऐसी टिप्स एंड tricks हों तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। देखिए परात बिल्कुल साफ़ हो गई है, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी।
बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की ओर, दही जमाने का सही तरीका। दही जमाना घर पे बहुत आसान है, पर एक टेक्निक आनी चाहिए जो कि मैं आज आपको बताऊंगी। दही जमाने के लिए एक बर्तन लें जिसमें आपको दही जमाना है, उसमें दूध डालें। दूध कोसा गर्म होना चाहिए, जितना आपकी उंगली बर्दाश्त कर ले। उसके बाद दो चम्मच करीब जामुन डालेंगे, जो कि दही है, नॉर्मल टेम्परेचर पे होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए ये। उसको अच्छे से मिलाएं, जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। मैं थोड़ा सा जामुन और डालूँगी, तकरीबन आधा चम्मच। तो टोटल ये ढाई चम्मच हो गया और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने। जिस जगह पे आप दही जमा रहे हैं वो एक बार सेट कर लें, ताकि बार बार आपको दही हिलाना ना पड़े। एक बारी जामुन लगाने के बाद दही को बिल्कुल ना हिलाएं और एक प्लेट से ढक दें। उसके बाद किसी स्वेटर या गरम कपड़े से इसको ढकेंगे तो दही बहुत अच्छा जमेगा। ऐसे ही आप लोटे में भी जमा सकते हैं। और अगर आपको गाढ़ा दही जमाना है, थोड़ी सी मलाई डाल दें तो बहुत ही अच्छा, बिल्कुल बाज़ार जैसा दही बिल्कुल जमेगा। एक डेढ़ चम्मच आप मलाई डाल सकते हैं। ठंड के समय और गर्मियों के समय थोड़ा सा फ़र्क होता है। ठंड में थोड़ा ज़्यादा जामुन लगता है, ये मैं आपको सर्दियों के टाइम का दिखा रही हूँ। आप अगर गर्मियों में जमाएंगे तो डेढ़ चम्मच जामुन भी काफ़ी है। अच्छे से मिक्स करना है, ये ज़रूर याद रखें। और नॉर्मल टेम्परेचर का दही होना चाहिए। और ढक दें इसको और उस जगह से इसको ना हिलाएं। छः से आठ घंटे लगते हैं इसको जमने के लिए, तो बेहतर होगा आप रात को जमाएं तो सुबह तक आपका दही बिल्कुल परफेक्ट जमेगा। मैं अब इसको दिखा रही हूँ कैसा जमा है सुबह। देखिए कितना परफेक्ट जमा है ये। जब साइडों से पानी निकलने लगे तो मतलब दही जो है बिल्कुल बढ़िया तरीके से जमा है, सही तरीके से जामुन आपने लगाया है, सेट हो गया ये बिल्कुल। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं क्या बढ़िया बढ़िया tips लाई हूँ मैं आज आपके लिए। कई बारी जो बचे कुचे ब्रेड के पीसेस होते हैं ना, वो बच जाते हैं और उसका कोई इस्तेमाल नहीं हो पाता, तो उसको आप मिक्सी में अच्छे से तोड़ के उसके टुकड़े ग्राइंड कर लें। बिल्कुल कुछ नहीं करना, सेकना नहीं है, कुछ नहीं करना, बस ब्रेड के टुकड़े करके इसको मिक्सी में डालना है और इसको ग्राइंड कर लेना है बिल्कुल बारीक। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना ये। अब इसको थोड़ा सा लो फ्लेम पर नॉन स्टिक पैन में इसको रोस्ट कर लेंगे ताकि ये ख़राब ना हो और ज़्यादा टाइम तक चल पाए। ये रोस्ट की हुई ब्रेड के क्रम्स आपके कम से कम एक महीना चल जाएंगे फ्रिज में रखेंगे तो आप।
हल्का सा रोस्ट होने के बाद एक दो मिनट के बाद इसको ठंडा कर लें और उसके बाद किसी डब्बे में इसको स्टोर करें फ्रिज में। एक महीना आराम से आपकी ये ब्रेड क्रम्स चल जाएंगे। अगर आप घर पे कोई कटलेट बनाते हैं या ब्रेड रोल बनाते हैं, उसको आप इसमें रोल करें और फिर उसको डीप फ्राई करें, तब उसका टेस्ट डबल हो जाएगा, बिल्कुल बाज़ार जैसे लगेंगे। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। जब कढ़ाई में तेल बच जाता है तो वो बहुत गंदा सा हो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं काला काला सा लगने लग जाता है और नेक्स्ट टाइम आप यूज़ नहीं कर पाते। तो इसके लिए क्या करें, एक छन्नी लें और एक कोई भी कटोरी लें, उसमें अच्छे से इसे छान लें, जैसे मैं करके दिखा रही हूँ। थोड़ा टाइम लगेगा, पर ये जब अच्छे से छन जाएगा तेल तो आप इसको रीयूज़ कर सकते हैं। इसका गंध बिल्कुल निकल गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं, और तेल बिल्कुल साफ़ हो गया है। अब ये यूज़ करने के लिए रेडी है। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। केले जो हैं बासी से हो जाते हैं, जब आप लेके आते हैं तो तो सही होते हैं, पर थोड़े दिन में, एक दो दिन में ही ये ख़राब से होने लग जाते हैं, काले से पड़ने लग जाते हैं। तो इसकी क्या टिप है, एक फॉइल लें और जो ऊपर का तना होता है उसे इसको कवर कर दें। जब फॉइल से ये कवर हो जाएगा तो मॉइस्चर नहीं पहुंचेगा और ये ज़्यादा दिन तक फ्रेश रहेंगे। मैं आपको करके दिखा रही हूँ यहाँ पे, इसको फॉइल से कवर कर दिया है मैंने और ये बिल्कुल फ्रेश रहेंगे। अब ज़्यादा टाइम के लिए ये अच्छे से चल जाएंगे, काले नहीं पड़ेंगे बिल्कुल भी। बहुत ही आसान टिप है ना। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। जब आप बैंगन काटते हैं तो काटते ही देखते हैं कि काटते काटते ही ये काला होने लग गया। ये काला ना हो तो इसके लिए क्या किया जाए, आप एक भिगोने में पानी लेके बैठें और जैसे जैसे काटते जाएं इस बैंगन के टुकड़े उसमें डालते जाएं। इससे क्या होगा, बैंगन फ्रेश रहेगा और काला नहीं पड़ेगा। सब्जी बनाने से पहले ही काला हो जाता है बैंगन तो हम टेंशन में आ जाते हैं कि इसकी सब्जी कैसे बनेगी। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, बस पानी में इसके टुकड़ों को डालते जाएं, ये बिल्कुल फ्रेश रहेगा। एक बोनस टिप मैं आपको साथ के साथ देना चाहूँगी। जो आपके पास सेल्फिन पेपर होता है, सेल्फिन शीट होती है, उससे जो बाकी बचा बैंगन है उसको कवर कर दें और फिर फ्रिज में रखें, तो ये बाकी बचा बैंगन काला नहीं पड़ेगा और बिल्कुल फ्रेश रहेगा जब आप इसको यूज़ करेंगे।
है ना बढ़िया बोनस टिप। एक से बढ़ के एक यूज़फुल टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगली टिप भी हमारी बहुत यूज़फुल है। कई बार आप देखते हैं हमें आलस सा आ जाता है, जो हरे पत्ते होते हैं, चाहे वो धनिए के पत्ते हों, पालक के पत्ते या फिर मेथी के पत्ते, उनको धोना बहुत मुश्किल लगता है। इनके पत्ते फैले फैले से होते हैं। अगर हम डायरेक्टली पानी में डालते हैं तो कुछ पत्ते हमारे पानी में ही रह जाते हैं और इसको बार बार धोना हमें बहुत आलस सा आता है, धोने में मुश्किल लगता है। तो इसको आसान बनाते हुए मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान सी टिप, जिसमें आपको ऐसे बार बार धोने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और एक बारी में पत्ते धुल भी जाएंगे। ऐसे कोई बैग ले लें आप जो छन्नी भरा हो, आपके घर में आसानी से मिल जाएगा, नहीं हो तो मार्केट में भी आपको आसानी से मिल जाएगा ये। इसमें सारे पत्तों को डाल दें और ऐसे डिप करके पानी में आसानी से धो लें। है ना आसान? इसको जितनी बारी भी आप धोएंगे मिट्टी भी निकल जाएगी और आपको मुश्किल भी नहीं होगी, पत्ते फैलेंगे भी नहीं और आसानी से धुल जाएंगे। अब ये तो सीख लिया हमने कि धनिया के पत्तों को धोएं कैसे। अब ये भी सीखेंगे कि धनिया के पत्तों को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त के लिए कैसे स्टोर किया जाए ताकि वो ख़राब भी ना हो और बिल्कुल फ्रेश रहें। तो धनिया के पत्तों को धोने के बाद एक तौलिए के कपड़े पे अच्छे से सुखा लें और जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ बिल्कुल मॉइस्चर इसका एब्जॉर्ब कर लें। दबा दबा के अच्छे से कपड़े से पोंछ लें। पोंछने के बाद एक एयर टाइट कंटेनर लें। मैं यहाँ पे एक टपरवेयर का बॉक्स ले रही हूँ और उसमें एक किचन टॉवल रख रही हूँ नीचे, नैपकिन। उसके ऊपर ये धनिए के पत्ते जो हमने सुखाए हैं वो डाल दूँगी और इसको कवर करूँगी एक और किचन टॉवल से। अब इस बॉक्स को बंद कर देंगे और फ्रिज में आराम से ये पंद्रह से बीस दिन बिल्कुल फ्रेश रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ, बिल्कुल फ्रेश है ना ये। ऐसे ही धनिया के पत्तों को आसानी से आप स्टोर कर सकते हैं। अगर मॉइस्चर आता है ढक्कन पे तो उसे पोंछ के आप नैपकिन बदल दें, किचन टॉवल बदल दें और ये बिल्कुल फ्रेश रहेंगे। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। आप जब भिंडी बनाते हैं तो ये देखेंगे लेस सी आने लगती है, चिपकने लगता है, टेस्ट भी अजीब सा हो जाता है। इसके लिए क्या किया जाए कि ये चिपके नहीं, लेस ना छोड़े।
ये लेस इसलिए आने लगता है क्योंकि कुछ मॉइस्चर या पानी रह गया है भिंडी में बनाते समय, काटते समय, और उसकी वजह से ये लेस आने लगता है। ये ना आए इसके लिए क्या करें, आधा नींबू लें और अच्छे से भिंडी बनाते समय इसे निचोड़ दें और फ्लेम को लो रखें और ढक के बनाएंगे तो आपकी भिंडी में लेस बिल्कुल भी नहीं आएगा और फ्रेश बनेगी। शेयर करना ना भूलें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स की कैसी लगी आप सबको ये वीडियो, और अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ भी शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया टिप्स एंड tricks के साथ, यूज़फुल kitchen hacks के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.